राजस्थान में चुनावी साल में BJP की पूर्व CM वसुन्धरा राजे BJP के बड़े प्रदर्शनों से दूरी बनाए हुए है। राजनीतिक विशलेशक वसुन्धरा राजे की दूरी को मुख्यमंत्री के चहरे से जोड़ कर देख रहे हैं क्योंकि इस बार BJP PM मोदी के चहरे पर विधान सभा चुनाव लड़ेगी इससे पहले जेपी ने लगातार दो बार वसुन्धरा राजे के चहरे पर ही चुनाव जानकारों का कहना है कि इस बार हालात बदल गए है राजे की भूमिका को लेकर फिर से अटकलों को बाजार गर्म हो गया है अपनी उपेक्षा से वसुन्धरा राजे नाराज है वसुन्धरा राजे ने हाल ही में जैपुर में हुए बड़े प्रदर्शन से दूरी बना ल उल्लेखनीय है कि चुनावी साल में प्रदेश बीजेपी ने नहीं सहेगा राजस्थान अभियान की बड़े स्तर पर शुरुवात की खुद पार्टी अध्यक्ष जेपी नडडा ने इसका आगास किया। एसे में राजे ने प्रदर्शन में आने का निर्ने बदला। इस बार की मुख्यमंत्री प्रदर्शन में शामिल नहीं हुई। सियासी जानकारों का तर्क है कि हमेशा चुनावी मोर में रहने वाली बीजेपी राजस्थान को लेकर जिस तरह से असमंजस की स्थती से गुजर रही है। उसका प्रदेश बीजेपी को हर दिन नुकसान भी हो रहा है। अठन के काम काज से दूर है बीजेपी में भले ही सामने कुछ नहीं दिख रहा हो। लेकिन अंदर बड़ा उबाल चल रहा है राजे की भूमिका को लेकर बीजेपी में चल रहे इस असमंसच के चलते ही बीजेपी कार्यकरताओं के बीच चुनाव माहौल को वो गती नहीं दे पा रही जो चुनावी साल में। उनी चाहिए विधान सभा चुनावों की तयारी में जुटी भाजपा पूरी तरह एक्टिव मोर में आ गई हैं। प्रदेश प्रभारी रविवार दोपहर जिले के महंदीपूर बालाजी पहुचेंगे। जहां वे होटल वेदान्ता में पार्टी पदाधिकारियों की बैठक लेंगे, सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार भाजपा प्रदेश, रभारी पहले करॉली व इसके बाद द जिले के प्रमुख पदाधिकारियों की बैठक लेंगे। वे दोनों जिलों के पदाधिकारियों को सामुहिक बैठक में संबोधित करते हुए आपसी समन्वय व एक जुपता का मंत्र देंगे। वहीं बताया जा रहा है कि प्रदेश प्रभारी दोनों जिलों की समन्वय स पिछले दो दिन से पूर्वी राजस्थान के दौरे पर हैं। इससे पहले उन्होंने शुक्रवार को अलवर वशनिवार को भरतपुर जिले के पदाधिकारियों की बैठत लेकर विधानसभाचुनाव की रणनीती पर मन्थन किया। पिछले विधानसभाचुनाव में भाजपा को पूर्वी राजस्थान में कॉंग्रेस से करारी शिकस्त मिली थी, बीजेपी को दोसा, करॉली, भरतपुर, धौलपुर, अलवर्व सवाई माधोपुर जिलों में अधिकांश सीटों पर हार का सामना करना पड़ा था। ऐसे में 2023 के विधानसभाचुनाव में पूर्ण बहुमत से सरकार बनाने का दावा कर रही भाजपा पूर्वी राजस्थान के जरिये फिर से सक्ता में काबिस होने की कोशिश में पूरी ताकत लगा रही है। इसी के तहट पिछले दिनों प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने दौसा ग्रह मंत्री अमित शाह वराश्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नड़ा भरतपुर में जनसभा कर चुके हैं।